नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में। जी हां दोस्तों, सरकार की तरफ से काफी बड़े ऐलान किए गए हैं, काफी बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है, जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। जी हां दोस्तों, सरकार की तरफ से काफी अहम खबरें और काफी अहम ऐलान किए गए हैं, जिसके बारे में देश के हर नागरिक को जान लेना काफी ज्यादा जरूरी है। इसीलिए दोस्तों, सटीक जानकारी के लिए इस वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको काफी महत्वपूर्ण खबरों की जानकारी देने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप भी चाहते हो कि हमारे भारत में फैले हुए ये कोरोना महामारी जो है पूरी तरह से खत्म हो जाए, तो इस वीडियो पर जो है दिल से एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। जी हां दोस्तों, आज की इन बड़ी खबरों में हम आपको जानकारी देंगे कि अब महाराष्ट्र सरकार ने जो है सभी मजदूरों के लिए खोला है अपना खजाना, मिलेंगे 2-2 हजार रुपए। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार जो है सभी मजदूरों को 2-2 हजार रुपए की सहायता देने वाली है। भारत के ऐसे 15 राज्य हैं जो कि मजदूरों को जो है 2 से लेकर 5 हजार रुपए तक की राशि दे रहे हैं। कौन कौन से राज्य हैं, कहां कहां पर ये पैसे मिल रहे हैं, किन लोगों को मिलेंगे, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। आप वीडियो के साथ बने रहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगली बड़ी खबर अपडेट की जानकारी देंगे कि 3 मई के बाद नहीं बढ़ेगा लॉकडाउन। जी हां दोस्तों, सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि 3 मई के बाद जो है लॉकडाउन को नहीं बढ़ाया जाएगा। साथ ही दोस्तों, हवाई टिकट और रेलवे टिकट की बुकिंग एक बार फिर से शुरू हो चुकी है। जी हां दोस्तों, पहले भी रेलवे टिकट बुकिंग की जा रही थी, जिन्हें कैंसिल करने के बाद उनके सारे पैसे वापस दे दिए गए, लेकिन अब हवाई टिकट और 3 मई के बाद जो है रेलवे की टिकटें बुक होना शुरू हो चुके हैं, यानी कि सभी चीजें वापस शुरू हो जाएंगी 3 मई के बाद। पूरी जानकारी हम आपको देंगे। इसी के साथ ही दोस्तों, आपको बता दें कि 20 अप्रैल के बाद भी जो है जिंदगी पटरी पर लौटने वाली है, क्योंकि 20 अप्रैल के बाद भी सरकार जो है काफी चीजों में छूट देने वाली है। जैसे कि आप होटल में जाकर खाना खा सकते हैं, अपने वाहनों को सड़क पर चला सकते हैं, एक राज्य से दूसरे राज्य में जा सकते हैं। 20 अप्रैल के बाद ऐसी कई छूट मिलने वाली है, जिनकी पूरी जानकारी हम आपको देंगे। वीडियो के साथ आप अंत तक बने रहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, हम आपको अगली बड़ी खबर अपडेट की जानकारी देंगे कि लॉकडाउन में जो है बेवजह लोग जो वाहन चलाकर यानी सड़कों पर घूम रहे हैं, उनके ऊपर सरकार जो है 1 से 1.5 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगा रही है। जी हां दोस्तों, अगर आप इस सड़क पर बेवजह अपने वाहन लेकर घूमते हैं तो कितना जुर्माना आप पर लग सकता है, क्या क्या कार्रवाई आप पर हो सकती है, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। इसी के साथ ही दोस्तों, हम आपको अगली बड़ी खबर अपडेट की जानकारी देंगे कि जितने भी लोग दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं, जितने भी मजदूर हैं, जितने भी कामगार लोग हैं जो कि फंसे हुए हैं अपने राज्य से किसी दूसरे राज्य में, उनके लिए 200 बसों का संचालन जो है यूपी रोडवेज सरकार ने शुरू कर दिया है। जी हां दोस्तों, यूपी सरकार जो है अपने सभी नागरिकों को वापस लाने के लिए 200 बसों का संचालन शुरू करने वाली है। इसी के साथ ही दोस्तों, हमने आपको 2 दिन पहले ही बताया था कि यूपी सरकार ने 250 बसों से अपने जितने भी स्टूडेंट दूसरे राज्यों में फंसे हुए थे उन्हें निकाला है। इसी को देखते हुए कई राज्य जो है बस सेवा को शुरू करने वाले हैं। कौन कौन से राज्य बस सेवा शुरू करने वाले हैं, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे।
इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट की जानकारी हम आपको देंगे कि अब एसी से भी फैल सकता है कोरोना। जी हां दोस्तों, एक बहुत ही बड़ा सर्वे सरकार की तरफ से किया गया है, बहुत ही बड़ी गाइडलाइन सरकार की तरफ से जारी की गई है, जिसमें बताया गया है कि एयर कंडीशन यानी कि एसी से भी जो आप कोरोना फैल सकता है, कैसे फैलेगा और कैसे आप इससे बच सकते हैं, पूरी जानकारी हम आपको देंगे। इसी के साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि बड़ी खबर अपडेट निकल कर आएगी, सरकार ने जो है बड़े पैमाने पर लोगों को जॉब देने के लिए प्लानिंग शुरू कर दी है। जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार ने जो है सभी लोगों को बड़े पैमाने पर जॉब देने के लिए, नौकरियां देने के लिए, काम देने के लिए एक बड़ा प्लान बनाया है। पूरी जानकारी देंगे, आप वीडियो को मिस मत कीजिएगा, शुरू से लेकर आखिर तक पूरा वीडियो को जरूर देखिए। इसी के साथ ही दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट की हम आपको जानकारी देंगे कि बुखार और जुकाम की दवा भी अगर आप लाने जाते हैं मेडिकल स्टोर से तो आपको वहां पर अपना पूरा रिकॉर्ड देना होगा। राज्य सरकारों ने ऐसे आदेश दे दिए हैं, यदि मेडिकल पर कोई भी बुखार या जुकाम की दवा लाता है तो उसे अपना नाम, नंबर, मोबाइल नंबर और अपने घर का पता समेत सारी जानकारी वहां पर लिखनी होगी, उसके बाद ही आपको ये दवा मिल सकती है। तो दोस्तों कौन कौन से राज्यों ने ये शुरू की है, क्या होगा, इससे पूरी जानकारी देंगे, आप वीडियो के साथ जो है अंत तक बने रहिए। जी हाँ दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण और काफी बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ चुकी है, जिसकी जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी बड़ी खबरों के बारे में जान लेते हैं, आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि अब महाराष्ट्र सरकार ने भी मजदूरों के लिए खोला है खजाना, मिलेंगे 2-2 हजार रुपए। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा प्रभावित महाराष्ट्र में निर्माण क्षेत्र में मजदूरों के लिए सरकार ने 2-2 हजार रुपए की आर्थिक मदद देने की घोषणा कर दी है। राज्य के श्रम मंत्री ने कहा कि जल्द ये राशि सीधे गरीब लोगों के खाते में और मजदूर लोगों के खातों में जो है भेज दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र में जितने भी मजदूर लोग हैं, जितने भी गरीब लोग हैं, उनके खाते में 2-2 हजार रुपए की राशि भेजी जाएगी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि मजदूरों को आर्थिक सहायता देने का ऐलान काफी राज्य की सरकारें कर चुकी हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरे देश में 15 से ज्यादा ऐसे राज्य हैं जिन्होंने 1000 से लेकर 5000 रुपए तक की मदद देने की घोषणा की है। जितने भी गरीब लोग हैं, जितने भी दोस्तों गरीब लोग हैं या फिर जितने भी लोग मजदूरी करते हैं, उन सभी को 1000 से लेकर 5000 रुपए तक सभी राज्य की सरकारें दे। दोस्तों अभी तक ये पैसा आपको मिला है या फिर नहीं मिला, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए ताकि आपकी आवाज़ भी जो है सरकार तक पहुंच सके, इसीलिए आप कमेंट जरूर कीजिए। और साथ ही दोस्तों आप अपने तथा राज्य के या फिर आप अपने जिले गांव के किसी भी सरपंच से मिल सकते हैं, नगर पालिका नगर निगम में आप जाकर संपर्क कर सकते हैं, वहां पर अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं, जिससे कि आपको 1 से लेकर 5000 रुपए तक की सीधी सहायता आपको बैंक अकाउंट में मिल सके। तो दोस्तों आप ये ऐसा कर सकते हैं ताकि 15 राज्य ऐसे हैं जो कि सभी अपने मजदूरों को पैसा दे रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि 3 मई के बाद नहीं बढ़ेगा लॉकडाउन, एयर इंडिया ने शुरू कर दिया है टिकट की बुकिंग। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि 3 मई के बाद जो है लॉकडाउन की अवधि को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। इसी के साथ ही एयर इंडिया ने लॉकडाउन के दूसरे चरण की समाप्ति के बाद उड़ान भरने का फैसला किया है। 4 मई से कुछ डोमेस्टिक फ्लाइटों के टिकट की बुकिंग शुरू हो जाए।
इसी के साथ ही इंटरनेशनल फ्लाइट की सेवाएं 1 जून से शुरू होंगी, जिसके लिए भी बुकिंग शुरू हो चुकी है। अगर सरकार जो है लॉकडाउन को आगे नहीं बढ़ाती, जी हां दोस्तों, सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि 3 मई के बाद जो है लॉकडाउन को नहीं बढ़ाया जाएगा और 3 मई के बाद जो है सभी काम वैसे ही होंगे जैसे कि दोस्तों आप पहले करते थे। सभी अपने काम पर जा सकेंगे, साथ ही दोस्तों सभी अपने जहां पर फंसे हुए हैं वो भी जा सकते हैं। ट्रेनों की शुरुआत भी जो है 3 मई के बाद हो सकती है। पहले ट्रेनों की बुकिंग की गई थी दोस्तों, उसे बंद कर दिया गया था, उसके बाद जो है सभी को पैसे रिफंड किए गए थे। लेकिन अब रेलवे की तरफ से यह बयान आया है कि वो भी अपनी ऑनलाइन टिकट की बुकिंग जो है जल्द शुरू करने वाला है। 3 मई के बाद जो है रेलगाड़ियां चलनी शुरू हो जाएंगी। जी हां दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि सरकार जो है किस दिन क्या खोलने वाली है, किस दिन कौन सा काम की छूट देने वाली है, तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी जरूर दबा लें, ताकि आपको आगे भी ऐसी और खबरें देखने के लिए मिलती रहे। साथ ही पल पल के अपडेट से आप जो है जुड़े। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और आपका शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ ही दोस्तों आपके लिए आज का सवाल, जी हां दोस्तों आपके लिए आज का सवाल है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने से पहले किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। जी हां दोस्तों, मोदी पहले किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? फटाफट से आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिए। सही जवाब देने वाले को हमारी टीम की तरफ से एक अमेजिंग और सरप्राइज गिफ्ट दिया जाएगा। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि केरल में 20 अप्रैल से पटरी पर लौटेगी जिंदगी। रेस्तरां में बैठकर आप खाना खा सकते हैं, साथ ही वाहन चलाने पर भी छूट मिलेगी। जी हां दोस्तों, देश में बढ़ रहे कोरोना वायरस के खतरे के बीच वो खबर आई है जिसका देश को ही नहीं पूरी दुनिया के हर देश को इंतजार है। जी हां दोस्तों, लॉकडाउन खत्म होने का और जिंदगी को पटरी पर दोबारा लाने का इंतजार सभी लोगों को है। अब ये इंतजार जल्दी खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। देश के जिस राज्य में सबसे पहले कोरोना वायरस का पहला केस सामने आया था, अब उसी राज्य से राहत देने वाली खबर भी सामने आई है। जी हां दोस्तों, केरल राज्य से ये बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि 20 अप्रैल के बाद जो है आप होटल में खाना खा सकते हैं, अपनी वाहनों को यानी कि अपनी गाड़ियों से जो है आप सड़कों पर निकल सकते हैं बेझिझक, बेझिझक रोक टोक के, किसी भी प्रकार की आपसे रोक टोक नहीं की जाएगी। साथ ही आप अपने काम पर जा सकते हैं, आप अपनी मजदूरी पर जा सकते हैं, आप अपने ऑफिस जा सकते हैं। 20 अप्रैल के बाद जो है केरल ऐसा देश का पहला राज्य बनेगा जहां पर सभी चीजों की जो है छूट दी जाएगी। इसी के साथ ही दोस्तों देश के कई राज्य विचार कर रहे हैं कि 20 अप्रैल के बाद जो है काफी चीजों को खोला जाएगा। जितनी भी जरूरी चीजें हैं उनके अलावा जो लोग काम पर जाना चाहते हैं उनके लिए भी काफी चीजें खोली जाएंगी। हम आपको पल पल की अपडेट जो है हमारे चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि लॉकडाउन में 2220 वाहनों पर कार्रवाई की गई है, जिसमें 1.11 करोड़ रुपए का जुर्माना वसूला गया है। जी हां दोस्तों, जो भी लोग जो है बिना किसी कारण के यानी कि बिना कोई काम होने की वजह से लॉकडाउन के अंदर सड़कों पर घूम रहे हैं, उनके ऊपर सरकार सख्त कार्रवाई कर रही है। उनके ऊपर पकड़े जाने पर 20 से 30 या फिर 50,000 रुपए तक का भी जुर्माना लगाया जा रहा है। साथ ही उनकी गाड़ी को भी जब्त किया जा रहा है। जी हां दोस्तों, आपसे हमारा भी निवेदन है, अगर आपको जब तक कोई जरूरी काम ना हो आप अपनी गाड़ी को या फिर बाइक को लेकर रोड पर ना निकले, वरना आपको आर्थिक नुकसान जो है उठाना पड़ सकता है। आपकी गाड़ी जब्त हो सकती है या फिर आप पर भारी भरकम जुर्माना लगाया जा सकता है। इसी के साथ ही दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि जिन जिन राज्यों में लोग फंसे हुए हैं उन्हें अपने घर तक पहुंचाने के लिए यूपी सरकार ने जो है 200 रोडवेज बसों का संचालन शुरू कर दिया है। जी हां दोस्तों, यूपी सरकार जो है अपने राज्य के जितने भी लोग दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं उन्हें निकालने के लिए जो है 200 रोडवेज बसों का संचालन शुरू कर दिया। इसके बाद जो और भी बसें चलाने के आदेश दिए जा सकते हैं। जी हां दोस्तों, यूपी सरकार ने जो है कुछ दिन पहले ही यानी कि आज से 2 से 3 दिन पहले ही अपने कोटा, राजस्थान के कोटा में जितने भी छात्र पढ़ते हैं उन्हें वहां से निकालने के लिए और अपने घरों तक पहुंचाने के लिए यूपी सरकार ने 250 बसों का संचालन भी शुरू किया था। उसके बाद अब दूसरे राज्यों में जितने भी मजदूर हैं या फिर अन्य लोग जो फंसे हुए हैं उनके लिए भी 200 बसों का संचालन शुरू कर दिया है। इसी को देखते हुए देश के कम से कम 15 से 20 ऐसे राज्य हैं जो कि अपने यहाँ बसें चलाने के लिए तथा नोटिस जारी कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, 15 से 20 ऐसे राज्य हैं जो दूसरे राज्य में फंसे हुए अपने लोगों को निकालने के लिए बसों का संचालन जो है अगले 24 से 48 घंटों में शुरू करने वाले हैं, इसके आदेश देने वाले हैं। आप भी दोस्तों हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहां फंसे हुए हैं और कहां जाना चाहते हैं और आप कितने लोग फंसे, ताकि दोस्तों आपकी जानकारी जो है सरकार तक पहुंच सके और सरकार को पता चल सके कि कौन लोग, कहां लोग, कितने लोग फंसे हुए हैं। तो दोस्तों आप भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि एयर कंडीशनर के उपयोग से बचें, घरों में फैल सकता है कोरोना। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि घरों में एयर कंडीशन के उपयोग से भी कोरोना का खतरा हो सकता है। विशेषज्ञ इससे भी बचने की सलाह दे रहे हैं। जी हां, ने गाइडलाइन जारी कर दी है कि एयर कंडीशनर चलाने वालों को भी घर में कोरोना हो सकता है, क्योंकि दोस्तों कोरोना वायरस जो है हवा में फैलता है और एसी की हवा हमारे घर के बाहर से हमारे घर में जब प्रवेश करती है एसी के द्वारा, उससे सभी लोगों को जो है कोरोना हो सकता है। इसीलिए सरकार ने कहा है कि आने वाले कुछ दिनों तक आप अगर एयर कंडीशनर यानी कि एसी का इस्तेमाल करते हैं तो उसे कुछ दिन के लिए बंद कर दें ताकि आपको कोरोना ना हो। जी हां दोस्तों, अगर आप अपनी सेफ्टी रखना चाहते हैं तो इस सरकार की इस गाइडलाइन को जो है जरूर ध्यान में रखिएगा ताकि आप पंखा वगैरह चला सकते हैं घर में। दोस्तों बाहर की अगर ज़्यादा हवा आपके घर में आती है तो आपको कोरोना हो सकता है, इसीलिए एसी वगैरह को चलाने से आप बचें। इसी के साथ ही दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट की बात करें तो सरकार ने बड़े पैमाने पर लोगों को जॉब देने के लिए की है प्लानिंग। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि देश में किए गए लॉकडाउन के चलते बड़ी संख्या में उद्योग धंधे बंद है। ऐसे में बड़ी संख्या में लोग रोजगार न होने के चलते अपने गाँव की ओर लौट रहे हैं। ऐसे लोगों के सामने रोजगार व आय के संकट को देखते हुए सरकार ने जो है बड़े आदेश जारी कर दिए हैं, बड़े कदम उठाने के ऊपर विचार कर रही है। जी हां दोस्तों, सरकार जो है पूरे देश में जितने भी गरीब लोग हैं या फिर जितने भी लोगों का काम धंधा छूट गया है उन सभी के लिए एक कार्ड जारी करने वाली है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत आपको एक कार्ड बनाकर दिया जाएगा। इस कार्ड से सरकार जो है आपको काम दिलाएगी। अगर लॉकडाउन के अंदर आपका काम छूट गया है, आपकी नौकरी छूट गई है, तो दोस्तों आपको इस कार्ड के तहत जो है ग्रामीण क्षेत्रों में जितने भी लोग हैं या फिर शहरी क्षेत्रों के लोग हैं उन सभी को अपना काम मिलेगा। अगर आपको काम नहीं भी मिलता है और आपके पास ये कार्ड है दोस्तों, तो आपको जो है सरकार घर बैठे ही महीने के सैलरी देगी, यानी कि आपको दिन के 300 से 400 रुपए के हिसाब से आपको पेमेंट किया जाएगा। जितने भी आपके महीने के 8 से 10 हजार रुपए बनते हैं वो आपके खाते में डाले जाएंगे या फिर आपको काम सरकार दिलाएगी। अगर जितने दिन काम नहीं मिलता तो भी आपको पैसे मिलेंगे।
जी हाँ दोस्तों, आप भी इस कार्ड को बनवा सकते हैं। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना का जो कार्ड है उसे अगर आपने बनवा लिया तो आपको जो है काम की किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं करनी होगी। सरकार आपको घर बैठे काम दिलाएगी, आपके क्षेत्र में, आपके गांव में सरकार जो है आपके काम की व्यवस्था कर कर देगी। तो दोस्तों क्या आप इस कार्ड को बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए, हम आपको पूरी डिटेल दे देंगे। सरकार ने अभी इसकी पूरी डिटेल अभी ऑनलाइन फॉर्म जो है इसके शुरू करने वाली है, तो हम आपको फॉर्म लाइव भरकर दिखाएंगे कि ये कैसे भर सकते हैं, कैसे आप इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप ये कार्ड बनवाना चाहते हैं या फिर नहीं चाहते। इसी के साथ ही दोस्तों अगली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि कोरोना वायरस बुखार और जुकाम की दवा खरीदने वालों का रिकॉर्ड रखेंगे मेडिकल स्टोर, राज्य सरकारों का आदेश है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों पर नजर रखने के लिए देश के कम से कम 4 राज्यों में मेडिकल स्टोर को बुखार, सर्दी और जुकाम की दवा खरीदने वालों का रिकॉर्ड रखने के आदेश दिए गए हैं। इसके तहत दवा दुकानदारों को ग्राहक का नाम, पता, मोबाइल नंबर नोट करने के लिए कहा गया है। आदेश देने वाले राज्य हैं तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सरकार ने कहा है कि लिस्ट देकर दवा खरीदने वालों को ट्रैक किया जाएगा जिससे कि उसके कोरोना टेस्ट किया जा सके। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मेडिकल से जुकाम की या बुखार की या सर्दी की किसी भी प्रकार की कोई टेबलेट भी लेने जाते हैं तो आपको वहां पर जो है अपनी पूरी डिटेल देनी होगी, उसके बाद ही आप ये दवा खरीद सकते हैं। क्योंकि दोस्तों कोरोना वायरस के जो सामान्य लक्षण होते हैं वो जुकाम, बुखार और सांस फूलना वगैरह ही उसके लक्षण होते हैं। इन लोगों को कोरोना की संभावना होती है, इसीलिए सरकार जो है सभी मेडिकलों को ये आदेश दे चुकी है, अगर आप किसी भी व्यक्ति को जुकाम, बुखार या फिर खांसी वगैरह की कोई दवा बेचते हैं तो उसका पूरा रिकॉर्ड रखें ताकि उसको सरकार जो है ट्रैक करने के बाद उसका कोरोना टेस्ट करवा सके। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मेडिकल स्टोर से दवा लेने जाते हैं तो आपको सभी जानकारी वहां पर देनी होगी, सही जानकारी वहां पर देनी होगी। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ महत्वपूर्ण खबरें, बड़ी खबरें। जी हाँ दोस्तों, हमने आपको सभी सटीक खबरों की जानकारी इस वीडियो में दी है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही दोस्तों वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को जरूर दबाएं और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको आगे भी ऐसी और खबरें देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक।